आज का जो विश्य है जिसके पर में हम बात करेंगे कल से नवरातरे शुरू होने जा रही है जो चीजी आप करते हो वो तो आप करते ही रहो लेकिन जो जो चीज़ आज आपको मैं बताने जारी हूँ यह आपका कहते है ना जब सारे दराजे बंद हो जाएं तो यह एक ऐसा स देरे में चल रहे होते हैं गाड़ी में ट्रैवल कर रहे होते हैं तो हम क्या करते हैं वो फॉग लाइट एक्स्ट्रा जला देते एक टुक होता है फिर एक और डबल टुक होता है ताकि वो दूर द्रिश्टी देखे है ना है कि नहीं तो हमने इस समय पे अपनी जो एक वाइ आस्ता रोक ना सके और यह होएगा अगर आपको जो जो चीजे बताने जारी हूं अगर जिस हिसाब से बतारी हूं अगर आप कर लिए यह मेरा पक्का वादा है इस समय पे कोई न कोई मार्ग कोई न कोई दिशा जरूर मिलेगी जो आपको तरक्की के टुवर्ड लेके जाए कहते हैं अपनी भक्ती में इतनी शक्ति जगालो कि उपर वाला मजबूर हो जाए के जा लेकिन फिर वही बात आती है ना कुछ चीजे साइकल होती है है ना मतलब जो ऊपर है वो इतना घमंडना रखे वो नीचे आएगा जो नीचे है वो इतना विश्वास रखे के मेरा भी समय आएगा है ना यह तो एक प्रकृति का लौ है रात है तो दिन है दिन है तो रात आएगी लेकिन वो इस प्रकृति के लौ वो जो क् उसकी वज़े से कहते हैं हम अपना जो विश्वास है उसको डगमगा नहीं सकते हैं वो हमारे साथ नहीं है हमारी materialistic या हमारे relation वो कहते हैं सबसे पहला जो रिष्टा है वो तो मेरा उनके साथ हैं वो जोड़ो वो जोड़ो होगे आप है ना जब वो जोड़ जाएगा तो ब चीज़े कुछ नहीं है कुछ नहीं वो लाइफ की न उनकेते न मैं स्यूटिंग करती हूं तो वो कितना उबजर्व हैं न जैसे सो एgging क्रे की फिडियो चल रही हो ते जैसे कैरेक्टर बदलते हैं सी बदलता है ना वैसी हमारी एक मूवी चल रही तो उसमें सीन बदलते ह आगे आगे, लेकिन उसकी वज़े से कगते है ना, वो जो सीन्स बदल रहे हैं। उसकी वज़े से मैं, मेरा जो क्यारेक्टर, मेरा जो य। कहते है। मेरा य॥थ्व क्या है। उनके साथ। आई एं एम वन, आई एम आठ अलग-अलग। आप समझे जो समझाना चाती हूं समझे जिस दिन ये चीज समझ जाओगे ना सची एकदम ठीक है है ना तो जो जो चीजे आज आपको मैं बताने जारी हूं आपने करना है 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 ना सबसे पहली चीज आप जो जो खेतरी बोते हैं जो सब कर रहे हैं है ना वो तो आपने करना है है ना वो तो आपका जो नियम है आप बहुत सालों से करें वो आप करी रहे हो है ना वो तो आपने करना ही करना है आज मिटी का बरतन आपने लिया आना है जो लेके आनी है क क्याती है मिटी लेके आनी आए कल मा के आगे साड़े 6 के बाद में साड़े 6 बज़े आपका यह हो जाना चाहिए जैसे जब सूरी उद्धे होता है उसके 48 मिनिट्स के बीतर बीतर यह आपने जो भी करम करना वो आपने करना ही करना है मा के बाइसाइड एक आपने पंच का धियान करना है ओम नमस्षिवाई ओम नमस्षिवाई पहले सबसे पहले शिवजी का देखो फिर ओम नमस्षिवाई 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 ऐसे उसके बाद जिनको भी आर्थि पैसा है तो चंदी कर लेके हो और कोई बात नहीं आज नहीं है कल हो जाएगा बहुत हो जूगा कोई ऐसी बात नहीं अपना क्या कहते हैं सफेज चंदन हो गया हल्दी हो गया फिर उसके बाद केसर हो गया थोड़ा उसको मिला कर उसके गेल से उसके गेल कह रही हूं उसके ग वह मैं साइड में लिख दूंगी कोई ऐसी बात नहीं फिर उसके बाद आपने बस है न जोत वगैरा तो आपने जलाई दियोगी अब ग्यारा सो बारी ग्यारा सो बारी श्रीम श्रीम ग्यारा सो एक बार में अगर नहीं हो ता कोई बात नहीं पूरे दिन डिवाइड कर लो ना इसमें क्या लंबी चोड़ी बात है अब इसके बाद अब जो आपको पाय बताने जारी कोई भी पतरी का धो घर पे जगड़े ओ रुकावा काम हो छुपेव दुश्मन हो मैं क्याती कुछ भी हो कुछ नहीं ये करके देखो पिछले साल भी बताय था और कस्सम लगे जहां पर लोगों के हाथ कड़े हो गए थे ना कि यार इतने सालों से मेरे फादर साब पी रही है काम नहीं करें उनके भी फादर साब जो सालों से नहीं हुआ उनका भी मार्क कुल गया जो हस्बेंड वाइफ पे इतना वॉइलेंड क्या बोलती थी शाइना जी वो कहते है ना हस्बेंड का मूँ नहीं चलता सीधे हाथ चलते है और अब ऐसा हो गया कि कहते हैं उच्छी आवाज में मेरा हस्बेंड मुझसे बात नहीं करता आपको मैं कितने एक्जेंपल दूँ रात को करना है ना देखो एक मैं बात आपको बताती हूँ आप दिन में करो दुपेर में करो उससे कोई फरक नी पड़ता लेकिन अगर आपने रात की साधना नहीं करी तो किसी भी चीज का आपके फास्टिंग का आपके पाट का कोई मतलब नहीं बनेगा क्योंकि जो गाय का घी और देशी कपूर यह आपने मा को चड़ाना है मा को चड़ा दिया यह रात में चड़ा दो सुबह भी चड़ा सकते हो कोई ऐसी चिंता वाली बात नहीं है यह वाला करम जो है यह आप सुबह भी कर सकते हो यह आप रात को भी कर सकते हो और उसके बाद क्या करोगे एक चीज बताती हूं, आपने ना जब मंत्र जाब करना है आपने कुछ भी करना है, आपने एकागर्चित होकर करना है एकागर्चित का मतलब क्या होता है, कि मैं जो मेरा ये human body है मेरे जो human experiences है, जो मेरे human responsibilities है उससे मैं अपने soul को uplift करके उस समय के लिए वो छोड़ दूँ मैं सिर्फ और सिर्फ अपने soul पे अपने उस उस अंच वो रूपे क्याते ना concentrate करके उनके साथ अपने को जोड़ू और फिर उसके बाद क्याते ना वो चीजों से अभी उस time पाँच मिनिट दस मिनिट उससे हट जाओ, उससे हट जाओ, क्योंकि वो तो चीजे कैसी है ना, वो तो जब तक हम है, धर्ती पे वो तो हमारे साथ ही चलेगी, कभी कुछ चलेगा, कभी कुछ चलेगा है ना, तो उससे थोड़ा टाइम आपने हट करके, अपने मन को इकागर चित करके, फिर उसके बाद करना है, आपने हवन इस टाइम पे जरूर करना है अब आपको या तो आप जैसे राद के समय करना है ना आपने गाई कौपला देशी कपूर घी डाल कर अगनी जलाली दो लोंग जोडों की दूसरा ऐसे 108 या फिर किस से कर सकते हो सिद्ध कुझी का स्तोत्र के मंत्र से एक एक जोडों से एक एक जोडों से आपको एक बात बताओ चोटी सी लोंग होती है ना लोंग को पहले सिद्ध करो किस चीज़ सिद्ध करोगे रात्री सूक्त के पार्ट से अपने हाथ पे एक जगा जैसे आप याद तो होता नहीं एक जगा पढ़े हो हाथ में लोंग रखो और इसको टंग के बीच में रख दो आपके अंदर जो एक पावर महसूस होईगी ना आप मेरे को खुद बोलोगे ये कुछ चीज़े थी जो मेन है बाकी भी कल से भी में और बताओंगी हो सकता है मैं लाइफ भी आओ मेरे पाशलोगों है ना ये चीज़ आपने जरूर करने है एक दम मस्त मगन होके थीक है न के बोल बोल के खुशी खुशी ठीक है है ना ठीक है आस्ट्रो वास्तू प्रोफेशनल कोर्स की रेजिस्ट्रेशन ओन है वास्तू करना आपको कंसिल्टेशन चाहिए वास्तू की हो एस्ट्रोलजी की हो मैं कॉल नहीं उठा पाती है ना फिर वो कमेंट्स आते हैं उल्ट चानल को सब्सक्राइब करो मेरा दिल अपने दिल से जोर दो वीडियो को लाइक करो शेयर करो इसले करो सब की जिन्दगी ठा हो जाए ओके दन बाब बाई नमस्कार